हॉस्पिटल की जमीनी हकीकत जानने के लिए आज भारत समाचार की टीम पहुँझी सोशया मातर एवं शिशु जीला चिकिस साले नजारा देखकर चकित रह गए कोई भी डॉक्टर उपलब्द नहीं मिला ड्यूटी पर स्टाफ नर्स अजे मोर्शा समाल रहे थे जब बात की तो उन्होंने बताए कि 24 घंटे फोन पर उपलब्द डॉक्टर संदीप रहते हैं जो भी NICU के और नौडल अधिकारी भी है वही जब हमने मॉबाइल नंबर लेकर बात करने की कोशिश की कई बार मिलाने के बाद भी फोन नहीं लगा यही जबा मिलता था कि कवरच शेतर से बाहर है नवजात के साथ उनके जीवन से खिलवाड किया जा रहा है वही आदी रात बीतने के बाद अस्पताल की विवस्ताय और चर्मारा जाती है और स्टाफ बेखबर हो जाता है लापरवाई इस कदर की नवजात गेहन चिकिसा इकाई के अंदर जूते चपल पहन के भी आसानी से आवागमन हो रहा था गेहन चिकिसा ले इकाई की दूसरी तलब पर यह सो सया का बिंग अस्पताल है और यहाँ पर 24th hours की जो duty है डाक्टर संदीब कुमार जो की नोडेल अधिकारी भी है और इनका दाबा है कि 24 घंटे यह व्यक्ति फोन पर ही तत्रता से रहते हैं जब यहाँ पहुंचे इनका नंबर हमें दिया गया तो इनका नंबर नोट रियेचे बिल बता रहा है यानि कि यह कबरेज छेतर से बाहर है अगर किसी यहाँ पर किसी बच्चे को कोई दिक्कत होती है तो मजूदा वक्त में डाक्टर की उपलब्दी नहीं होगी और सिर्फ इस टाफ ही उस व्यक्ति का इलाज कर सकेगा फिर भी हम अपने जो भी दरसक है उनको बताना चाहेंगे कि एक बार कुन है हम आपको फिर दिखाते हैं कि किस तरीके से इनका नंबर हमें जो दिया गया है स्टाफ की तरफ से वो लगाते हैं और यह कबरेश छेतर से बाहर बताता है यह है जिलात सो सईयास पताल की बिवस्थाएं सिर्फ बच्चों के लिए बिवस्थाओं के नाम पर एक जूट परूसा जा रहा है इसमें ऐसा नहीं है कि CMS भी जुम्मेदार ना हो CMS की रह्मो करम पर इस तरीके से यहां यह कारुबार चल ला है भारत समाचार के लिए मैं महिनपुरी से प्रवीन सक्सेना संबर दे रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है स्टाप ड्यूटी पर हैं भी आप क्या नाम है आपका क्या पोस्ट है यहां अगर हम साधान सा सवाल पूंच रहे हैं आपको डाक्टर साब की जरूरत होती है या उनकी